Hello friends, you are so most welcome at my YouTube channel Manish Sharma vlogs. Friends, मैं आज आपको Rajasthan के अलवर ज़िले के एकमात्र प्रसिद्ध धाम गायत्री धाम लेकर जाने वाला हूं। यहां पर माता गायत्री का मंदिर है, कह सकते हैं गायत्री का शक्तिपीठ पीठ है। तो दोस्तों, मैं गायत्री माता के मंदिर में आपको लेकर जाने वाला हूं। शहर के बीचों बीच में ये मंदिर पड़ता है, तो आप तैयार रहिएगा। Let's go. Friends, मैं gayatri mandir के बाहर खड़ा हूं। आप देख सकते हैं दूर से ही गायत्री माता का मंदिर का जो ये द्वार है, ये लोगों को अपनी ओर आकर्षित करता है। और आगे अलवर का सुप्रसिद्ध मार्केट है। तो दोस्तों, अंदर मैं आपको लेकर चलने वाला हूं। फ्रेंड्स, मंदिर के बाहर पूजन सामग्री की दुकानें लगी हुई हैं, आप देख सकते हैं। गायत्री माँ को हिंदू भारतीय संस्कृति की जन्मदात्री मानते हैं। चारों वेद शास्त्र और श्रुतियाँ सभी गायत्री से ही पैदा हुए माने जाते हैं। मैं अंदर की ओर जा रहा हूँ। ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों देवताओं की आराध्य भी इन्हें ही माना जाता है, इसलिए इन्हें देवमाता भी कहा जाता है। मंदिर अंदर से काफ़ी सुंदर लग रहा है, देख सकते हैं आप। यहाँ पर पेड़ पौधे और कितना सुहावना मौसम भी हो रहा है। देखते हैं गायत्री माता का सामने मंदिर है। यहाँ पर एक सुंदर गार्डन भी है मंदिर के अंदर। कहा जाता है कि सृष्टि के आरंभ में ब्रह्मा जी ने माँ गायत्री का आह्वान किया, तब उन्होंने अपने चारों मुख से gayatri mantra की व्याख्या चार वेदों के रूप में की थी। दोस्तों, मैं मंदिर में अंदर आगे की ओर बढ़ रहा हूँ। यहाँ पर माता गायत्री की चरण पादुकाएं हैं और मंदिर को काफ़ी अच्छे ढंग से सजाया हुआ है। मार्बल से ये जगह बनाई हुई है।
है यह सत्य अटल, यह दुनिया बदलेगी, आज नहीं तो कल यह दुनिया बदलेगी, आज नहीं तो कल यह दुनिया बदलेगी।
एक फूलों का गार्डन भी है, बहुत ही बड़ा और बहुत ही विशाल। यहाँ पर बरगद का पेड़ भी है। गायत्री माता के हाथों में चारों वेद सुशोभित है और एक हाथ में कमंडल है और ये हंसों की सवारी करती है। फ्रेंड्स, मैं मंदिर में अंदर आगे की ओर बढ़ रहा हूँ। जैसा आप इस गार्डन को अपनी आंखों से देख सकते हैं। माता गायत्री को माँ पार्वती, सरस्वती और लक्ष्मी जी का अवतार कहा जाता है। gayatri mantra की खोज का श्रेय श्रद्धेय ऋषि विश्वामित्र को जाता है। सामने आप देख सकते हैं प्रज्ञेश्वर महादेव जी का मंदिर है। मैं इस ओर आगे बढ़ रहा हूँ। gayatri mantra जो हम बोलते हैं, ओम भूर्भुवस्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। दोस्तों, इस मंत्र का अर्थ आप जानते हैं क्या है? इस मंत्र का अर्थ है हम ईश्वर की महिमा का ध्यान करते हैं जिसने इस संसार को उत्पन्न किया है, जो पूजनीय है, जो ज्ञान का भंडार है, जो पापों तथा अज्ञान को दूर करने वाला है, वह हमें प्रकाश दिखाए और हमें सत्य पथ पर ले जाए। दोस्तों, सामने मंदिर है, यज्ञशालाएं हैं, हवन कुंड हैं। सामने से बहुत ही सुंदर लग रहा है ये मेरे भोलेनाथ का मंदिर। मैं अब आगे की ओर बढ़ रहा हूँ। जय श्री भोले शंभू, जय मेरे भगवान। कितना सुंदर प्रतीत हो रहा है, कितना सुंदर शिवालय है इस गायत्री धाम में। फ्रेंड्स, gayatri mantra का जाप किसी भी समय किया जा सकता है। इसका जाप रात को सोते समय भी कर सकते हैं। शुक्रवार को देवी की आराधना का प्रमुख दिन होता है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पर हवन कुंडशालाएं हैं, यहाँ पर यज्ञ का आयोजन किया जाता है। गायत्री माता के पांच प्रमुख पांच तत्वों का अर्थात पृथ्वी, अग्नि, जल, वायु, आकाश का प्रतिनिधित्व करते हैं, जिन्हें पंचभूत कहा जाता है। इस मंदिर में ही एक माता भगवती देवी भोजनालय नाम से एक स्टोर है। इस रूम में खाने पीने की चीज़ों का स्टोर रूम में संचय किया जाता है। अर्थात मंदिर में खाने पीने की चीज़ें हैं, कोई सामान हुआ उसको यहाँ पर भर कर रखा जाता है। मंदिर के पीछे ही एक बहुत सुंदर बाग है।
मुझे दूर से दिखाई दे रहे हैं कि इस बाग में कई तरह के एनिमल्स हैं, बर्ड्स हैं, लेकिन इस गार्डन में मेरा जाना अलाउ नहीं है। माता गायत्री का जन्म श्रावण मास में पूर्णिमा तिथि के दिन हुआ था। विशेष रूप से दक्षिण भारत में श्रावण माह की पूर्णिमा तिथि पर गायत्री जयंती मनाते हैं। सामने देख सकते हैं विशाल सैकड़ों साल पुराना ये बरगद का पेड़ है। गायत्री मंत्र का जाप करने से मानसिक विकारों से छुटकारा मिलता है, ध्यान केंद्रित करने में सहायता मिलती है, शरीर को सकारात्मक ऊर्जा प्राप्त होती है, शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ती है। गायत्री मंत्र के 24 अक्षरों में 24 देवताएं हैं और उनकी 24 चैतन्य शक्तियां हैं। गायत्री मंत्र के 24 अक्षर 24 शक्ति बीज हैं। मंदिर में ही एक लाइब्रेरी है जहां पर मानव जीवन से संबंधित, मानव जीवन को आगे बढ़ाने वाली जो पुस्तकें हैं वो मिलती हैं और इस लाइब्रेरी में बैठकर भी पढ़ सकते हैं। मैं थोड़ा सा अंदर का दृश्य आपको दिखाता हूँ।
डॉक्टर गुप्ता है।
कितने लोग ट्रस्टी हैं? 9 लोग। मंदिर में जगह जगह पर स्लोगन्स लिखे हुए हैं। एक ऐसे स्लोगन्स जो हमारे जीवन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। तो शांति कुंज हरिद्वार में gayatri pariwar नाम से संस्था है जो कि गायत्री मंदिरों का संचालन करती है। ये जगह आपको कैसी लगी मेरे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, आप भी अपने परिवार और दोस्तों के साथ gayatri शक्तिपीठ अलवर में ज़रूर आएँ। ये गायत्री मंदिर है और बड़ा ही श्रद्धा का केंद्र है। दोस्तों, अब मैं आपसे विदा लेता हूँ। Take care, bye bye.